आज हम बनाएंगे टेस्ट से भरपूर Khira ki sabji. बहुत ही आसान तरीके से बनेगा और बहुत ही लाजवाब बनेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो Khira ki sabji बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो खीरा लिए हैं। इसे हम सबसे पहले बीच से कट कर लेंगे। बीच से कट कर लेने पर खीरा तीता नहीं लगता है और सबसे पहले हम इसे छील लेंगे। खीरा छीलने के लिए यहाँ पर मैंने एक पीलर लिया है और इसी से हम खीरा को छील लेंगे। Khira ki sabji बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर इस तरीके से बनाएंगे तो आपका भी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पर हमने सारे खीरे को छील करके ले लिए हैं। अब हम इसे कट करेंगे तो हम इस प्रकार से इसे बीचों बीच पहले काट लेंगे और खीरा अगर बड़ा है तो इसे तीन भाग में काटे और छोटा है तो दो भाग में काटे। तो इस प्रकार से हम इसे थोड़ा मोटा मोटा काट करके ले लिए हैं। सारे खीरे को हमने काट करके ले लिए हैं। अब हम इसमें डालने के लिए चना दाल लिए हैं। तो चार बड़े चम्मच हमने चना दाल लिए हैं। चना दाल को एक घंटा पानी में भिगो कर छोड़ दिए थे और ये अच्छे से फूल गया है। तीन medium size के आलू लिए हैं और इसे भी थोड़ा बड़े पीस में काट करके ले लिए हैं। तो आलू, चना दाल और खीरा का हम सब्जी बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। खीरा का सब्जी हमें प्रेशर कुकर में बनाना है। तो यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिए हैं, कुछ खड़े मसाले लिए हैं, दो साबुत लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता, 7 से 8 काली मिर्च और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम सबसे पहले तेल गरम हो गया है तो जीरा डालेंगे और जीरा को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो अदरक लहसुन को हमने यहाँ पर कूट करके लिए हैं। अब हम सारे खड़े मसाले को तेल में डाल देंगे और एक सेकंड के लिए इसे हम भून लेंगे। खड़े मसाले फ्राई हो गए हैं तो अब हम इसमें प्याज डालेंगे। तीन medium size के प्याज को लंबे स्लाइस में काट करके ले लिए हैं। प्याज डालने के बाद इसे हम अच्छे से चला लेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को पकाएंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है और ये आप देख सकते हैं। अब हम इसमें आलू डालेंगे। प्याज के साथ हम दो से तीन मिनट तक आलू को थोड़ा भून लेंगे। आलू को भून लेने से आलू थोड़ा क्रिस्पी हो जाता है तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। तीन मिनट हो गया है और ये आप देख सकते हैं आलू क्रिस्पी हो गया है। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो दो टमाटर को हमने लंबे स्लाइस में काट करके ले लिए हैं, इसे भी डाल देंगे। टमाटर को आलू प्याज के साथ अच्छे से मिला देंगे।
दो मिनट तक टमाटर को हम आलू के साथ भूनेंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। टमाटर प्याज सॉफ्ट हो गया है तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को भूनेंगे। मसाले को हम अच्छे से चला लेंगे ताकि मसाले नीचे से जले ना। अब हम इसमें Chana Dal डालेंगे। तो Chana Dal डालने के बाद तीन से चार मिनट तक मसाले के साथ Chana Dal को भी भून लेंगे। चार मिनट हो गया है और ये आप देख सकते हैं सब्ज़ी अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें खीरा डालेंगे, जो हमने काट करके खीरा रखे हैं, इसे अब हम डाल देंगे प्रेशर कुकर में। खीरा डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। दो मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे सब्ज़ी को भूनेंगे। सब्ज़ी को भूनते हुए दो मिनट हो गया है। अब हम पीने वाले गिलास से एक गिलास यहाँ पर पानी डाल देंगे। सब्ज़ी को अच्छे से मिला लेंगे। आधा छोटा चम्मच Garam Masala डालेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। सब्ज़ी में अच्छे से मिला लेंगे। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसमें दो सीटी लगवाएंगे। ये दूसरा सीटी लग गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को ठंडा होने तक इंतज़ार करेंगे। प्रेशर कुकर ठंडा हो गया है। अब हम इसे खोलेंगे और ये आप देख सकते हैं आलू, Chana Dal और khira ki sabji बहुत ही लाजवाब बनी है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो इस सब्ज़ी को आप पूरी, पराठे, रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन तुरंत क्लिक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ।